और मेरे देश के नौजवानों कैसे हूँ आप सब तो दोस्तो आज की जो वीडियो है वो आप सभी के लिए काफी important है क्योंकि जिस जिस बाइक का आप बेसबरी से इंतजार कर रहे थे अब वो बाइक इंडियन मार्केट में आने वाली है और ये 100% confirmed है कि 2020 था कि ये सभी बा भाइयो का सिर्फ एक ही question होता था कि April ये इस बाइक को कब launch करेगी तो भाइयो इस बाइक की launch date आ चुकी है और January 2020 को ये बाइक launch हो जाएगी और इस बाइक में आपको मिलेगा 150cc का single cylinder liquid cooled BS6 fuel injected engine जिसमें आपको maximum power मिलेगी 18bhp की और torque मिलेगा 40Nm का और इस बाइक का expected price रखा गया है 140,000 और दोस्तों ये expected price है थोड़ा बहुत कम जादा भी हो सकता है दूसरी bike है KTM Duke 390 Adventure अब दोस्तों इस bike को launch करने का main motive ये है कि जो Duke 390 है वो एक sports bike है उस bike को race track के लिए design किया गया है लेकिन फिर भी riders उसको long tour पर लेकर जाते हैं और off-roading भी करते हैं मैं ऐसा नहीं बोल रहा हो कि आप बिल्कुल भी उसको tour पर लेकर नहीं जा सकते हो बाकी आपको भी पता है कि Indian roads कहीं न कहीं खराब होती है और अगर आप बड़े बड़े गड़ों से Duke 390 को निकालोगे तो आपके tires और suspension भी damage हो सकते हैं इसलिए KTM Trip Lover Bikers के लिए इस bike को launch कर रही है और जो लोग इस bike को लेने वाले हैं उन लोगों के लिए एक खुश कबरी है और वो यह है कि Duke 390 Adventure की booking स्टार्ट हो चुकी है और January 2020 तक ये bike आपको आपके nearby KTM showroom पर available हो जाएगी और इस bike में आपको मिलेगा 373.2 CC का single cylinder 4 stroke 4 valve BS6FI liquid cooled engine जिसमें आपको maximum power मिलती है 43.5 BHP at 9000 RPM पर और torque मिलता है 37 Nm का और number of gears इसमें 6 हैं और दोस्तो इसमें आपको off road tires मिलते हैं with dual channel ABS इसलिए अब आपको off roading करने में कोई भी problem नहीं आएगी और इसका expected price है 3,00,000 तीसरी upcoming bike है Bajaj Dominar 200 दोस्तो Bajaj Dominar 200 का भी काफी समय से wait किया जा रहा है क्योंकि इस bike का street fighter looks है और सभी को ये bike काफी पसंद है क्योंकि ये एक heavy look produce करती है और ये bike adventuring करने के लिए भी best है लेकिन 400 CC होने के कारण और जाधा price होने के कारण सभी लोग इसको afford नहीं कर सकते इसलिए Bajaj इस bike का look same रखेगी बस engine displacement 200 CC का कर देगी और एक middle class family के लिए भी ये bike affordable हो जाएगी और इस bike की launch date आ 2020 तक ये bike confirm Indian market में launch हो जाएगी और इस bike में आपको मिलेगा 199.5 CC का single cylinder 4 stroke SOHC4 valve BS6 liquid cooled fuel injected engine जिसमें आपको maximum power मिलती है 24.2 BHP at 9750 RPM पर और टॉर्क मिलता है 18.6 Nm at 8000 RPM पर और number of gears इसमें आपको 6 मिलेंगे और इसका expected price है 1,20,000 बाकि आप comment box पर बताइए कि आप Domina 200 लेना पसंद करोगे की नहीं फोर्थ bike है Honda CB150R दोस्तो इस bike का looks and design especially मुझे काफी पसंद है और आपको भी ये bike पसंद आएगी क्योंकि जब MT15 launch हुई थी तब सारे बंदे इस CB150R को MT15 से compare करने लगे और इस bike को लेकर Honda company को अच्छे results मिल रहे थे इसलिए Honda company ने confirm कर दिया है कि April 2020 तक वो इस bike को launch कर देंगे और इस bike में आपको मिलता है 149 CC का single cylinder DOHC liquid cooled 4 valve BS6 engine जिसकी maximum power है 20 BHP और torque है 15 Nm का और इसका expected price है 1,40,000 लेकिन दोस्तो इस bike में आपको upside down suspension नहीं मिलेंगे क्योंकि वो costly होते हैं इसलिए price cutting करने के लिए Honda company इसमें आपको normal telescopic suspension देगी बाकि आप comment box पर ज़रूर बताइए कि आपको Honda CB150R का looks कैसा लगा 5th bike है Bajaj Pulsar RS400 European country में इस bike का नाम SS400 है लेकिन इंडिया में ये RS400 के नाम से आएगी और इस bike का look same RS200 की तरह रहेगा बस engine displacement 400cc का हो जाएगा और ये bike March 2020 तक Indian market में आ जाएगी और मुझे लगता है कि जो Dominar 400 का engine है वही इसमें transfer हो जाएगा same आपको 373.2cc का single cylinder 4 stroke triple spark liquid cool fi engine इसमें आपको मिलेगा जिसकी maximum power है 42 bhp और torque है 33 newton meter का और इसका expected price है 1,60,000 थोड़ी सी costly है वो इसलिए क्योंकि इसमें आपको upside down suspension और dual channel ABS का option मिलेगा 6th bike है Yamaha XSR 155 दोस्तो इस bike का look Yamaha ने एकदम simple और compact रखा है जिसके कारण ये bike आपको भी पसंद आएगी और इस bike को आप adventuring purpose के लिए भी use कर सकते हो और Yamaha इस bike को May 2020 को launch करने वाली है और इस bike में आपको मिलेगा 155.1cc का single cylinder liquid cooled BS6 fuel injected engine जिसकी maximum power है 19.3bhp at 10,000 rpm और torque है 14.7Nm at 8,000 rpm नंबर of gears आपको इसमें 6 मिलेंगे और इसका expected price है 1,50,000 अजार साथवे नंबर की bike है Honda CBR 150R वैसे तो दोस्तो इस bike को 2019 में ही launch हो जाना चाहिए था क्योंकि इस bike की demand इंडिया में जादा थी और इसकी वजह से ही old CBR को Indian market से discontinued किया था बट कुछ कारणों की वजह से ये bike इंडिया में नहीं आ पाई लेकिन अब finally ये bike आ रही है और March 2020 तक ये bike launch होने वाली है और ये R15 V3 को looks और performance में भी टकर देगी और इस bike में आपको मिलता है 149.5cc का single cylinder 4 stroke 4 valve DOHC-FI liquid cooled BS6 engine जिसकी maximum power है 17.1bhp at 9000 rpm और torque है 40 newton meter at 7000 rpm का और number of gears इसमें आपको 6 मिलते हैं और इसका expected price है 1,40,000 बाकी आप comment box पर बताइए कि आपको CBR 150R कैसी लगी आठवे नंबर की bike है Yamaha R 125 दोस्तो European country में ये bike काफी अच्छा performance दे रही है और इसका looks भी same R15 V3 की तरह है और आपको तो पता ही है कि इंडिया में 125cc की bike काफी जादा चल रही है और ये bike April 2020 तक launch हो जाएगी और जैसे ही ये Indian market में आएगी फिर RC 125 को जटका लग सकता है क्योंकि इस bike में आपको मिलता है 124.7cc का single cylinder 4 stroke liquid cooled SOHC 4 valve FI BS6 engine जो maximum power produce करता है 14.8bhp की और torque produce करता है 12.4 newton meter का और इसका expected price है 1,10,000 और दोस्तो यामाहा ने ये भी बोला है कि अगर R125 की sailing इंडिया में अच्छी रही तो उसके बाद वो MT 125 को भी launch कर देंगे और ये bike आप सभी के budget में भी आ जाएगी और इसका expected price होगा around 80,000 जो की एक हर middle class family के लिए perfect price है लेकिन launch date इस bike की confirm नहीं है 9 नमबर की bike है Honda Rebel 300 दोस्तो इस bike का look एकदम simple और compact है और जो Harley Davidson की iron आती है उसी से मिलता जुलता इसका design है लेकिन आप इसको sports bike से compare मत कीजिए क्योंकि ये Royal Enfield और Java को टकर देती है sound में नहीं लेकिन road performance इस bike का काफी अच्छा है और ये bike June 2020 तक launch हो जाएगी और इस bike में आपको मिलता है 286 CC का single cylinder liquid cooled 4 stroke DOHC 4 valve BS6 engine जो maximum power produce करता है 27 bhp की और torque produce करता है 23 newton meter का और इसका expected price है 2 lakh रुप है 10th number पर आती है Yamaha MT 03 दोस्तो इस bike का design काफी ज़दा aggressive और sporty है और ये एक perfect sports bike है क्योंकि ये सीधा सीधा dominar 400 को टक कर देती है और ये bike March 2020 को launch होने वाली है और इस bike में आपको मिलता है 321 CC का single cylinder 4 stroke 4 valve DOHC liquid cooled BS6 engine जो maximum power produce करता है 41.48 bhp at 10,750 rpm पर और torque produce करता है 29.6 newton meter at 9,000 rpm का और इसका expected price है 3 lakh रुप है तो उमीद है कि आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को like कर दीजिए उसको share कर दीजिए और आप मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए हमेशा ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ अभी के लिए thanks झाल आप मेरा आपक झाल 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 झाल